शुक्रवार सुभा से विधान सभा चार के पांच वाड़ों में शंकर लालवानी के महा जन संपर्क को लेकर अलग ही नजारा है शेत्री विधायक मालिनी गौड वा संचालक एकलव यसींग गौड ने खासी तयारी कर रखी है आज के जन संपर्क में दोपार बाद पूर्व मुख्यमंत्री शीवरासी चोहान भी जन संपर्क में शामिल होंगे भाजपा की अयोधिया कही जाने वाली विधान सभा चार में खासी तयारी है जगर जगर लालवानी का भव्य स्वागत क्या जा रहा है भाजपा प्रत्याशी शंकर लालवानी का आज सुभा वाड सत्तर से जन संपर्क प्रारव हुआ उनके साथ मेर मालीनी गौड भी जीप में सवार थी समाजवादी इंद्रा नगर शियु मंदिर से प्रारव हुए जन संपर्क के दोरान पड़ी संक्या में भाजपा कारेकरताओं के साथ रहवासी मौजूद थे पारशद सुधिर देडगे के वाड में महा जन संपर्क की शुरुआत हुई यहां के सभी शेत्रों में रहवासियों ने बढ़ चड़कर जन संपर्क में हिस्सा लिया उसके बाद काफिला वाड इकोत्तर पहुँचा जहां लालवानी का भव्य स्वागत क्या गया यहां पारशद भारत पारख सहीत बड़ी संक्या में कारेकरता मौजूद थे जन संपर्क वाड तीरासी पहुचा जहां पारशद लता लड़ा ने खासी तयारी कर रखी थी लालवानी के स्वागत के साथ साथ मालीनी गौड का भी स्वागत क्या जा रहा था जहां मालवी पगड़ी पहना कर लालवानी का स्वागत हुआ तो गौड को मोतियों की माला पहना कर महिलाओ ने स्वागत किया जनसंपर्क पुनाव वाड 91 पहुचा दोपर को जनसंपर्क यहां से वाड 67, 68, 69 जाएगा जहां भव्य स्वागत की तैयारी की गई है लालवानी वा गौड व्यापारिक शेत्रों में पहुचेंगे जहां पुर्व मुख्यमंत्री शिवराज सी चोहान भी शामिल होंगी चुनाव संचालक व प्रभारी एकलवे गौड ने बताया कि व्यापारिक शेत्रों में शिवराज जी व लालवानी का एथियासी स्वागत होगा पूरे मार्ग को सजाया गया है व्यापारी भी खुद स्वागत की तैयारी कर रहे है जनसंपर्क की शुरुआत के दोरान नग अध्यक्ष गोपी नेमा, रमेश मेंदोला, सहित पार्षत शंकर यादव, राजेश शुकला, मंडल अध्यक्ष प्रितम लुथरा, उपाध्यक्ष सोनुराठोर व अन्यपदारिकारी मौजुद थे आएंसे 24 उसके लिए इदर से डिविजनल हेट दाउत कुरेशी की रिपोर्ट